हेलो फ्रेंड्स वेलकम है आपका हमारे इस चनल में मायगनुस सलुशन और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अदर्वाइस जो हमारी वेबसाइट है मायगनुस सलुशन उस पर जाके भी आप इसके अंसर ले सकते हैं मैं अपनी वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूगी सो अब हम चलते हैं आपके सॉल्ड असाइमेंट की पीडिएफ की तरफ सो यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जो आपकी पीडिएफ है MEV004 Environmental Toxicology सो यह जो पीडिएफ है यह 2221 सेशन की है सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा कुश्चन नंबर वन जो है स्टार्ट हो जाता है Define Environmental Toxicology Describe the mode of action of toxic substance सो अगर आप चाहें तो इस वीडियो को पॉस करके भी नोट कर सकते हैं उसके लिए मैं आपको थोड़ा जूम इन करके दीरे दीरे स्कॉल करके दिखा देती हूँ अगर आप चाहें तो इसे बाए भी कर सकते हैं सकते हैं अब हमारा नेक्स कोश्चन है कोश्चन नमबर सेकंड इसका जो अंसर है आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं झाल, आप उन्वें आप सकते हैं क्या ओप कर दो ढर दलिए आपनी समिस्ट इसे pश वहां झाल झाल यहाँ पे हमारा कुछ नंबर थर्ड है और दिफान नूरो तोक्सिक अलगी डिस्क्राइब थे एफेक्ट्स और पॉलुट थे नर्वस इस्टम झाल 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 प्रेंड यहां पर हमारा कोश्च नमबर फोर्ट जा है वह एक्स्प्लेइन दा मेकानिजम ऑफ दी टॉक्सिफिकेशन इन दा हुमन बोडी वहए को वह एक्साखल को पेंगे और झाल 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 तो फ्रेंट्स यहां पर हमारा कुछ नंबर फाइफ है वह स्टार्ट हो जाता है झाल तो अब हमारा कुछ नंबर सिक्स है तो फ्रेंट्स यहां पर हमारा कुछ नंबर सिवन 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 नंब प्रेंड्स इसी के साथ जो हमारे सॉल्ड असाइमेंट की पीडेफ है वो फिनिश होती है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर करेगा एंड इस पीडेफ को बाय करने के लिए आप हमें इस वट्सप नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं एंड हमारी जो वेबसाइट है उस पे भी आपको इसके सलिशन मिल जाएंगे वेबसाइट का लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइट करवा दूगी तो थैंक यू फॉर वाचिंग देस